हैं, वे तो अपने आत्म आराधना में तल्लीन थे। ये है तप का प्रभाव, ये है अतिशय आनंद। वो तो अपने आनंद में मग्न है, बाहर में क्या हो रहा है, कौन क्या कर रहा है, करे तो करे, मेरे अंदर तो कुछ होने वाला है नहीं। है? क्या होगा बाहर में, अरे जो होना है वही होगा। समझ में आया? इसलिए वो शांत रहते हैं। जंगल में ऐसे भयंकर जीवों के बीच में रहते हैं, और जगह तो हिरणी के चंचल नेत्र भी जिन्हें विश्वास से देखते हैं, है? तो पशुओं को ऐसा लगता है, वो दृष्टांत आता इतने स्थिर बैठते हैं कि पशु भी हैं खाज खुजावें और खुजली खुजा के चले जाते हैं। गजब की बात है, इतने स्थिर बैठते हैं, हैं? अप, अपन इस दृष्टा इस दृष्टांत को या उस मुनिराजों की इस विशेषता को अपने ऊपर देखें, अपनी भूमिका के अनुसार थोड़ा थोड़ा हम अपने ऊपर लागू करें, क्योंकि हमारा जो सुखी होने का, जो सुखी होना है हमें, उसके लिए ये ये साधक मार्ग तो बीच में आएगा ही, ये तो अंगीकार करना पड़ेगा, पड़ेगा शब्द बोल रहा हूं मैं, होगा वो अलग बात है, इसके बिना मुक्ति होने वाली नहीं है। ये साधक अवस्था के बिना मुक्ति प्राप्त नहीं होगी। अब हम जिस भूमिका में हैं उस भूमिका में इस दृष्टांत को अपने जीवन में सोचें, हैं? अपने जीवन में शरीर में कोई विकृति आ जाए तो कितने हाहाकार मचाते हैं। ये विचार करें कि हम भी मुनिराज बनेंगे तो उसकी भूमिका, उसकी शुरुआत घर से होनी चाहिए। हैं? बहुत से व्यक्तियों को ऐसे देखकर मुझे आश्चर्य होता है कि बहुत से व्यक्ति, ऐसे मैंने कल एक दो दिन पहले भी कहा था कि घर में भोजन करने बैठे कोई भी चीज़ कम हो जाए तो क्रोध से आग बबूला हो जाते हैं, सारे घर को उठा देते हैं, ऐसा कहा जाता है। अब मैं सोचता हूँ ऐसे जीवों की वृत्ति को देखकर जब मुनिराज बनेंगे, ऐसे जीव बन सकते हैं, ऐसा कोई आश्चर्य नहीं कि नहीं बन सकते, परिणामों का कुछ नहीं पता, लेकिन उस दृष्टि के अनुसार सोचते कि ऐसी दृष्टि से मुनिराज कोई बने और हाथ, हाथ में आहार लेना होता है, मुंह से कुछ बोलना नहीं है, और उस समय कुछ नमक तेज नमक कम हो जाए तो क्या करोगे? यद्यपि उस अवस्था में तीन के साथ चौकड़ी के अभाव पूर्वक कुछ होने वाला नहीं है, लेकिन घर से उसकी शुरुआत माने पात्रता घर से शुरू होनी चाहिए। अपन को लगता है कि भरत जी घर में ही वैरागी, और दिखता है कि भरत जी ने कपड़े उतारे, केवल ज्ञान हुआ, अल्प समय में केवल ज्ञान हुआ उनको। ऐसा अपन को, अपन कहते भी हैं, पढ़ते भी हैं और है भी, सत्यता भी ऐसे ही है। लेकिन भाई साहब कपड़े उतारे, केवल ज्ञान हुआ, उससे पहले <coughs> वो उनके जीवन की मजबूती कितनी थी, घर से कितनी जबरदस्त शुरुआत थी उनकी। है? प्रत्येक अष्टमी चतुर्दशी को प्रोषधोपवास करते थे भरत चक्रवर्ती, माने सप्तमी को एक आसन, अष्टमी को उपवास और नवमी को एक आसन।
समझ में आया ऐसा? और उनके साथ जितनी रानियां होती थी उनकी जो छियानवे हजार कही हैं, वे रानियां भी अष्टमी चतुर्दशी के आगे पीछे सप्तमी नवमी और त्रयोदशी और पूर्णमासी को सफेद साड़ी पहनकर, है ना, बिल्कुल ऐसे ऐसे माता जी होती हैं जो साधक जी होते हैं उस अवस्था के, ऐसे जीवन जीती थी उन दिनों का। हमें बाहर में दिखता है कि केवल ज्ञान हुआ, कपड़े उतारे केवल ज्ञान हुआ, लेकिन अंतर में कितनी तैयारी उनकी थी ये, ये विचार नहीं आता। वो विचार इसलिए नहीं आता क्योंकि जगत की वृत्ति है, जगत में एक, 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 एक सामान्य वृत्ति चलती है। <clears throat> वो एक कवि ने लिखा, हिंदी साहित्य का कवि, नाम भूल रहा हूं उनका, उन्होंने लिखा है जगती बणिक वृत्ति रखती। जगती माने जगत के लोग बणिक वृत्ति, बनिया बुद्धि रखते हैं, क्रिया नहीं परिणाम निरखती। वो रिजल्ट क्या है, रिजल्ट क्या है, रिजल्ट सामने हमें देख, जगत के लोग तो रिजल्ट साल भर तुमने मेहनत पढ़ाई की नहीं की हमें इससे मतलब नहीं। जगत के लोग तो साल भर के बाद जो रिपोर्ट कार्ड आता है स्कूल से, वो देखकर आपके पूरे साल भर का पढ़ने का आकलन किया जाता है। सारे जगत के जीव तो परिणाम नहीं रखते हैं, परिणाम देखते हैं, रिजल्ट, परिणाम माने रिजल्ट, रिजल्ट क्या आया, समझ में आया? ऐसी जो ज्ञानी जीव हैं उनके पूरी साधना का रिजल्ट मरणोपरांत देखा जाता है कि पूरे जीवन में साधना की, आत्म आराधना के बल पर जीवन जिया, स्वाध्याय के बल पर जीवन जिया, अब मरण समय विचलित हो रहा है। अब सोचो वो उस समय परीक्षा की घड़ी है, वो है वास्तव में सामान्य। मैंने कहा था एक दो दिन पहले, सामान्य जीवन सुबह उठ रहे हैं, रात को सो रहे हैं, जो चल रहा है सहज चल रहा है, लेकिन विषम परिस्थितियां आ जाएं, ये तत्वज्ञान उस समय जीवन में लागू करने की आवश्यकता है। प्रति समय तो करना ही है, उस समय विशेष करना है। है सुमत प्रकाश जी भाई साहब तो इतनी बढ़िया बात कहते हैं कि वास्तव में तुम लोगों को जगत की असारता को देखना हो ना, तो उसके लिए महीने में, साल में, जैसा भी तुम्हें लगे तो सरकारी अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में चले जाओ, जगत की असारता का वही ज्ञान हो जाए खड़े खड़े। कैसे कैसे चित्र विचित्र इमरजेंसी सरकारी डिपार्टमेंट की बात कर रहा हूं मैं। <laughs> उन्होंने कहा था यही इसी सभा में यही बैठकर कि सरकारी डिपार्टमेंट में, सरकारी अस्पताल के इमरजेंसी में जाओ, कैसे कैसे रोगी आते हैं, कैसे कैसे भयाक्रांत रोगी आते हैं, देखकर लगे कि संसार वास्तव में रहने लायक है नहीं। है? है, वे तो और कहते हैं कि वास्तव में तुम्हें इस तत्व की जुगाली करनी हो, है तो वास्तव में भावना भाव कि एक महीने में मैं दो दिन के लिए बीमार हो जाऊं। <laughs> उससे क्या हो कि दो दिन तक अपने कार्यकलापों से बचकर बिस्तर पर पड़ा होऊंगा ना, अब दो दिन तक चौबीस घंटे वो सीडी लगाओ और विद्वानों के प्रवचन सुनो, बाकी 24 घंटे तुम सुन तो नहीं सकते, क्योंकि व्यापार धंधे, काम धंधे है, महिलाओं को रसोड़ा है, काम धंधे घर के काम है, पुरुषों को व्यापार धंधे के काम है, विद्यार्थियों को पढ़ने लिखने का काम है। तो क्या करें? क्या आपको बहुत व्यस्त हैं आप? अब ऐसे के लिए महीने में, छः महीने में, दो महीने में, दो दो दिन के लिए बीमार हो जाओ, शांति से बिस्तर पर पड़ जाओ, ना कहीं जाना, नहीं आना, ना पढ़ना, ना लिखना, काम धाम करना, ना रोटी बनानी, ना खिलानी खिलनी, आराम से व्यापार धंधा नहीं करना। अब दो दिन तक वो सीडी लगाओ, आराम से सुनो। अब देखो अपने अंदर में कितनी, कितना बल आ रहा है उस चीज़ से, है? ये वास्तव में ये तत्वज्ञान पढ़ना, अध्यात्म विद्या पढ़ना, समझना कोई खाली नहीं जाने वाला, जीवन में खाली जाने वाला नहीं है। है ना? जैसे अपन कहते हैं ना कि सम्यक दर्शन या कहो देशना लब्धि से सम्यक तो होता है, तो कौन से तत्व की बात, कौन से आत्मा की आराधना की बात कब किस पर्याय में हमने सुनी और कौन सी पर्याय की कौन से वचन हमें वो, वो, वो सम्यक्त्व की प्राप्ति में सहायक हो जाएं। इसलिए कहते हैं जिन वचनों की उपेक्षा नहीं करना चाहिए कभी भी। ऐसा नहीं, ये आप लोगों से कहता हूं मैं, क्योंकि आप लोगों को सबसे ज्यादा मैं देखता हूं ना, मैं जानता हूं ना सबका बायोडाटा, मुझे पता है ना। जिन वचनों की उपेक्षा करने का रिजल्ट यह होता है कि वास्तव में जिन वचनों से दूर हो जाओगे, स्थितियां ऐसी हो जाती हैं कि आप योग्य हैं, ये कई बार मैंने कहा भी है, आप योग्य हैं, समर्थ हैं, अच्छे वक्ता हैं, और आपने जिन वचनों की यहाँ रह के उपेक्षा की तो स्थिति यह होगी दस लक्षण में जाने का समय होगा, आपका पैर टूट जाएगा। <laughs> महावीर जयंती का उत्सव आने वाला है, कल पूरा देश, पूरा विश्व है ना, भारत सरकार ने भी अहिंसा, इंटरनेशनल अहिंसा दिवस घोषित कर दिया है। तो हम जैनियों की क्या शोभा है, हम क्या करें उस दिन कि प्रातः उठते ही जो भगवान का उत्सव है बहुत भक्ति और उल्लास से मनाए। कल देख रहा था मैं, इतना बढ़िया दृश्य लग रहा था, वो भगवान की माता उस दृश्य देखती, सोचो आप यहाँ बैठकर एक कल्पना करते कि वास्तव में हम जैसे कि वैशाली नगरी में ही हैं, और सोचो जिस समय भगवान की माता ने सोलह स्वप्न देखे होंगे, उनके अंतरंग में कैसा आनंद आ रहा होगा, और उतना आनंद अंतर में आ रहा हो तो राजा से जब उसका फल पूछा तो उसके आनंद की क्या शुमार उनके, सोचो आप। ये तीर्थंकर की माता का ऐसा ही गुणगान नहीं है, है? वो थी इस योग्य, इसलिए गुणगान है उनका। सोचो आप, ऐसा बैठकर विचार करें। देखो कल भगवान महावीर का उत्सव है, महावीर जन्म जयंती मना रहे हैं वास्तव में, हम अब उस समय हमें कितने उत्साह के साथ उसमें संलग्न होना चाहिए। प्रत्येक अब तो बहुत व्हाट्सएप पर बहुत मैसेज आ रहे हैं आजकल, सारे जितने भी लोग हैं सब व्हाट्सएप पर आप लोगों को भी आए, अपने प्रतिष्ठान बंद करें, भगवान महावीर जयंती है तो पूरे उत्साह के साथ उसमें सम्मिलित हों, है ना, और वस्त्र को लिए, वस्त्र के लिए कि सफ़ेद कुर्ता पजामा, केसरिया साड़ी पहनकर हम उसमें ये अपनी सहभागिता जैसे तैसे हो उसमें हम लगाएं। ये हम, ये हमारा दायित्व बनता है। देखो इससे संगठन भी दिखता है और भगवान महावीर की जन्म जयंती का अंतर में भगवान महावीर का उत्साह है वो भी सामने दिखता है। कल अपने यहाँ भी व्यवस्था बहुत अच्छी होने वाली है। कल यहाँ झंडारोहण होगा। बापूनगर संभाग की जो महावीर जयंती की रथ यात्रा, शोभा यात्रा यहीं से शुरू होती TODARMAL स्मारक से साढ़े छः बजे झंडारोहण। इसके बाद हमने इस बार व्यवस्था की महावीर जयंती से, वो कमेटी से यहाँ आया था कि आप झांकी लगा कुछ लगे करें, तो इस बार हमने झांकी वगैरह तो कौन, बहुत माथा पच्ची, बहुत मेहनत होती है उसमें और रिजल्ट कुछ नहीं दिखता अपन को। तो, तो इस बार सोचिए कि उत्साह का कार्य किया जाए जिससे हम सभी लोग जितने भी महिला फेडरेशन है, पुरुष फेडरेशन है, विद्यार्थी हैं, सब उत्साह के साथ। तो डीजे की व्यवस्था की है, डीजे भक्ति साउंड, यहाँ से हम चलेंगे, जो क्रम रहता है वैसा करते हुए फिर यहाँ आएंगे, यहाँ से फिर शहर जाएंगे। उसी भक्ति और उत्साह के साथ हमारी भजन मंडली वहाँ शामिल होगी और हम सब सबका दायित्व है कि हम सब उसी उत्साह के साथ सम्मिलित हों। ऐसा नहीं केवल मुंह से कह दिया और हो गया, जैसे तैसे हो। दादा बोलते ना कि साहित्य का प्रचार प्रसार, कि कोई साहित्य छपा के करे, कोई साहित्य को पढ़ा के करे, तो साहित्य का प्रचार कैसे करे। ऐसे भगवान महावीर की जन्म जयंती, भगवान महावीर की शोभा हमारे हृदय में है तो उसको <coughs> जैसे अपनी उत्साह बरतता हो वैसे करे। ऐसा नहीं कि सोते रहें। भगवान महावीर के जब इतना बड़ा उत्सव है, वास्तव में बहुत बड़ा उत्सव है। हाँ, भगवान महावीर को सारा विश्व अहिंसा की दृष्टि से, अहिंसा के पुजारी की दृष्टि से देखता है कि वास्तव में अहिंसा का मार्गदर्शक ये महावीर स्वामी थे। हैं? जब हमारे राष्ट्रपिता जो महात्मा गांधी का नाम लिया जाता है, वे महावीर के अनन्य भक्त थे अहिंसा की दृष्टि से। तो वास्तव में अपन को उस चीज को, अपन तो देखो और विशेषता क्या है कि आप तो विद्वान हैं, तो विद्वानों को तो और ज्यादा जिम्मेदारी है। कोई विद्वान है, कोई हो रहे हैं और हैं ही सब वास्तव में। भाभी नैगम से सभी विद्वान हैं, हैं और सब मंच पे देख रहे थे कल, सारी विदुषी बैठी थी, सारी विदुषी थी कल। <laughs> हैं? सबको जैसे हो जैसे तैसे इस महावीर जयंती में लगे हैं। महावीर जयंती की वास्तव में भगवान महावीर का जन्म जयंती मनाना ये कितना शोभा की बात है, हैं? इसलिए जन्म जयंती नहीं मना रहे कि हमें ढोल तमाशे पीटने हैं, अपने प्रेजेंटेशन करना है कि TODARMAL स्मारक का प्रेजेंटेशन हो रहा है सब महावीर जयंती में, इसलिए करना है कि हमें भगवान महावीर के गुणों से अनुराग है। और जब अंतर में भगवान महावीर के गुणों का अनुराग होता है ना, तो बाहर उनकी भक्ति वास्तव में प्रशंसनीय हो जाती है जगत के लिए। समझ में? धनंजय कवि की भक्ति प्रशंसनीय हो गई थी जगत में, भक्तांबर अब मानतुंगी की भक्ति प्रशंसनीय है जगत में। अंतर में उनके गुणों का गुणानुवाद होता है तो जो वचन निकलते हैं जगत में वो प्रशंसनीय हो जाते हैं।
इसलिए कल जितना उत्साह हमारे अंतर में हो उतना उत्साह बरतना चाहिए और उतने उत्साह से लगना चाहिए। समझ में आया? आप सबको उसमें सम्मिलित होना चाहिए अपने अपने सामर्थ्य के अनुसार, और पूरा उसमें सम्मिलित होकर और उसके बाद फिर घर में खाने पीने का काम करो, खीर पूड़ी बनाओ, खाओ पियो। हैं? उनका जन्म जो इनका उनकी जयंती जन्म महोत्सव मनाया जा रहा है, जन्म कल्याणक महोत्सव मनाया जा रहा है, है ना, और शाश्वत उत्तम आकिंचन धर्म मनाया जा रहा है, वो वास्तव में उन जैसे बनने की भावना से मनाया जा रहा है। उनका जयंती मनाने का मतलब ये नहीं कि वह ढोल तमाशे पीट के कि हम उन जैसे बने। उन्होंने जन्म मरण का अभाव किया है सदा के लिए, तो उनके इस उत्सव को मनाकर, इस कल्याणक महोत्सव को मनाकर हम भी ये संकल्प करें कि हम भी आप जैसे बनेंगे, हे महावीर स्वामी, हम भी आप जैसे बने। समझ पाए? तब वास्तव में भगवान महावीर का जन्म कल्याणक महोत्सव मनाना सार्थक है, अन्यथा हर साल मना रहे हैं, इस साल भी हो जाए। और एक बात समझना अच्छी तरह से, दस लक्षण के प्रसंगों पर मैं विद्यार्थियों से बात कभी-कभी कहता हूँ कि इस वर्ष दस लक्षण पर्व हम मना रहे हैं, भगवान जन्म कल्याणक महावीर स्वामी का मना रहे हैं, अगले वर्ष मना पाएंगे क्या गारंटी है क्या? <laughs> है? ये गारंटी है क्या? तो इस वर्ष ही उसकी पूर्ति कर ली जाए, पता नहीं अगले वर्ष हम हो हो ना हो, पता नहीं किस पर्याय में हो। तो इस वर्ष जैसे तैसे ये, ये मनुष्य भव मिला है और शासन नायक महावीर भगवान की ये उत्सव मनाने का अवसर हमें मिला है, तो वास्तव में कितना प्रशंसनीय। हम जब खतौली में रहते थे तो वहाँ पर ये, ये ऐसी योजना हमने बनाई थी कि जहाँ जहाँ से रथ निकलेगा उनके घरों में जा जाकर उनकी महिमा बताई थी हमने कि हम बाकी बहुत सारे लोग तो इंटीरियर में रहते हैं और आपका घर तो उस मार्ग पर है जिस मार्ग से भगवान का रथ आने वाला है, तो आप तो कितने सौभाग्यशाली हो। जैसे तैसे खूब उत्साह के साथ भगवान के रथ का स्वागत करो, खूब उल्लास करो, भक्ति करो, खूब उत्सव मनाओ। और लोगों में उमड़ती थी वैसी भक्ति भावना और लोग वैसा करते भी थे। और हमारा आप तो विद्वान हैं, विद्वान बन रहे हैं, विद्वान हो चुके हैं, तो हमारी आपकी कितनी जिम्मेदारी बरतती है, हैं? हमारी आपके तो अंतर में भगवान महावीर के गुणों का कि भगवान महावीर ने क्या कहा, उनका भगवान महावीर का जीवन कैसा है, कैसा रहा है, और उन्होंने हमारे लिए भगवान महावीर का जीवन कैसे उपादेय हो सकता है, ये सब चीज़ तो हम जानते हैं, जानते नहीं अब तो लोगों को बताते भी हैं। <laughs> सोचो आप, तो हमारी जिम्मेदारी कितनी बढ़ जाती है, हैं? अंतर में भक्ति उमड़ना चाहिए वास्तव में महावीर स्वामी के तीर्थंकरों के प्रति, तब कल्याणक मनाना सार्थक है। और अंतर में भावना यही हो, तुम जैसा बनने के कारण जन्म महोत्सव में आया, ऐसा होना, अंतर में भावना ही हो, ये अभिप्राय में ऐसा होना चाहिए कि आप जैसे बनने की भावना से भगवान मैं आपका उत्सव मना रहा हूँ। कोई ऐसे नहीं है JAIN कुल में जन्म लिया और महावीर मामा माता पिता ने कहा कि बेटा महावीर अपने भगवान है, इनकी प्रशंसा करो, इनकी पूजा भक्ति करो, इनके उत्सव में जाओ, इसलिए नहीं है। बहुत से लोग तो ऐसे भी हैं कि जाते हैं और वहाँ वो खाने पीने की चीज़ों में लगे रहते हैं, नहीं, जिसकी जैसी जैसी योग्यता है, जिसके जैसी जैसी बुद्धि है, जिसके जैसे ऐसा योग है, वैसा अपनी बुद्धि के अनुसार करता है, है? भगवान महावीर का बालक वर्धमान का जन्म होने से पंद्रह महीने पहले जो रत्नों की वर्षा, गजब की बात है कि रत्नों की वर्षा हुई, तो रत्नों की वर्षा उस नगरी में हुई, एक भी रत्न लेने को तैयार नहीं है। <laughs> गजब की बात है, हैं? उसका प्रमाण भी है कितने करोड़ वो रत्नों की वर्षा एक समय में होती थी, हैं? ये तो, और एक भी उस वैशाली कुंडग्राम के आप वासी रहने वाले एक भी उस रत्न को चाहते ही नहीं। और अभी अभी किसी ना किसी के प्रश्न में, अंतर में, जहन में प्रश्न उठता है, वे रत्न कहाँ गए, क्या किया होगा? अरे जो चेतन रत्न जिनके जी, जिनको देखने का सौभाग्य मिल रहा हो, उनको इन जड़ रत्नों की क्या कीमत है? भगवान का रथ आ रहा हो, भगवान के रथ आने पर इन सामान्य चीजों की क्या कीमत है, है? अरे बहुत से लोग ऐसे भी देखे हैं मैंने कि जब तक भगवान का शोभा यात्रा पूरी ना हो तो हम अन्न जल ग्रहण नहीं करेंगे। शांतिपूर्वक निर्विकल्प और बिना बाधा के श्री जी रथ में विराजमान हुए हैं और श्री जी सम्मान पूर्वक उत्साह के साथ सम्मान पूर्वक वेदी में विराजमान ना हो जाए तब तक हम अन्न जल ग्रहण नहीं करेंगे। अब अन्न जल ग्रहण, ग्रहण ना छोड़ना छोड़ने की बात नहीं है यहाँ। <laughs> है? किसी की भक्ति भावना ऐसी उत्कृष्ट होती है तो वो भक्ति भावना उनकी उत्कृष्ट है, उसमें उसका कोई निषेध नहीं है, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है, है? जैसे घर में भी होता है, किसी की बेटी का ब्याह हो तो बेटी की माँ भोजन नहीं करती कि मेरे बेटी का शांतिपूर्वक आज पूरा अच्छे से विदा हो जाए, वो उसे रोटी भाती नहीं है कि पहले बेटी की विदा शांति से हो जाए भैया, वो वो अपने घर चली जाए, तब उसके बाद खाना पीना तो रोज का है, इसमें क्या दम है। श्री जी का शोभा, उनका रथ, उनका जो श्री जी का जिनबिंब है वो सम्मान के साथ विराजमान हो, ऐसी अंतर में भावना बरतती है। और अपन लोगों तो भक्ति गुणानुवाद करेंगे, उत्साह के साथ भक्ति करें, हैं? वो अभी जिन कुमार बताएंगे आपको भोजनालय में उसकी व्यवस्था क्या बनाई है, बताएंगे आपको, है ना। ये बहुत अद्भुत बात है। और उनके बताए मार्ग पर चलने वाले मुनिराज कितने शूरवीर होते हैं। क्या लगा, वे, वे ऐसे वे धीर धन्य हैं। और धीर, धीरोदात्त, इन शब्दों का अर्थ आपको बताने की आवश्यकता मैं नहीं समझता। धीर माने गंभीर, विचलित ना हो वे धीर हैं। कैसी भी स्थितियां परिस्थितियां आ जाए मुनिराज विचलित नहीं होते। पहले अपन ने पढ़ा है कर्मोदय से वे खेद खिन्न नहीं होते, कर्म के उदय में परेशान नहीं होते, ऐसा जीवन होता है उनका। देखो, जो निज स्वरूप में मग्न होकर परम शांत दशा को प्राप्त हुए हैं वे धन्य हैं। अब बताओ कौन धन्य है? हैं? हैं? हमें तो धन्यता उनकी लगती है जो धनाढ्य हैं। <laughs> जो धनाढ्य हैं वे हमें धन्य लगते हैं।
बड़े बड़े इंडस्ट्रियल, बड़े बड़े जिनका नाम आता है, बिरला है, टाटा है, अंबानी है, हमें इनकी महिमा आती है कि इतनी संपत्ति है, इतने लोग, इतना इतनी संपत्ति है, धन्य वे हैं क्या? हमारी दृष्टि में, हमारे वास्तव में धन्यता, धन्य के लिए आदर्श कौन होना चाहिए कि जो रत्नत्रय की साधना करते हैं वे धन्य हैं, क्योंकि इससे ही सुख होने वाला है। इसके अलावा किसी भी मार्ग से, किसी भी वस्तु के आधार से सुख होने वाला नहीं है, इसलिए वे धन्य हैं। और हमारे लिए धन्य इसलिए हैं क्योंकि हमें उनसे मार्ग प्राप्त होता है। हैं? वन के जीव भी उनसे भयभीत नहीं होते तथा वे सबको प्रिय होते हैं। हैं? वनचारी जीव, कल्पना करो, सोचो, घना जंगल और घने जंगल में महावीर स्वामी मुनि बनकर आराधना कर रहे हों तो उस समय वनचारी जीव भी उस परिसर के पास आते, उनके एरिए के पास आते ही जितना भी जो स्वाभाविक जिनके जीवन में क्रोध है वो शांत हो। स्वाभाविक क्रोध, बहुत से मतलब सारे पशु स्वाभाविक क्रोधी होते हैं, स्वभाव से ही क्रोध भरा होता है उनमें, पशुओं में, है ना। शेर है, चीता है, बाघ है, लोमड़ी, जितने भी जो भी हैं, इस स्वभाव से ही क्रोधी होते हैं, मांसभक्षी होते हैं। अब बताओ, जगत के वे, वे जीव है, जगत के अज्ञानी जीव भयाक्रांत हैं, जो जीव उनसे डरते हैं, उनके नाम लेने में उनका कलेजा थर-थर कांपता हो, ऐसे प्राणियों के बीच में मुनिराज निज स्वभाव में मग्न रहते हैं। और लिखा गजब की बात, वे सबको प्रिय हैं। सबको प्रिय है माने मुख्यतः वनचारी जीवों की मुख्यता से ये बात है, वे प्रिय हैं उनके लिए। वे वो कोई कुछ करे तो करे, और उनकी दृष्टि में है वो खाएगा तो शरीर खाएगा जो मेरा है नहीं। आत्मा को आत्मा का एक गुण भी खाने की सामर्थ्य तो किसी की है ही नहीं। जो मेरी स्वयं की वस्तु है वो तो कोई ले नहीं सकता, ले जा नहीं सकता। इसलिए इसलिए कितने निर्विकल्प और कितने निर्भय रूप से जीवन जीते हैं। ऐसे मुनिराजों की वास्तव में हमें वास्तव में वंदना प्रति समय करना योग्य है। उनके स्वरूप को समझे, उनके स्वरूप की आराधना उनके स्वरूप को समझे बिना नहीं हो सकती। उनका वास्तविक क्या स्वरूप है उस स्वरूप को समझें तो अंतर में भक्ति भाव उमड़े बिना नहीं रहता है। वे सुख के मार्ग में सतत लगे हुए हैं, रंच मात्र भी दुख के मार्ग में नहीं है वे, हैं? और अज्ञानी दुख के मार्ग में ही लगा रहता है, वो सुख का मार्ग चाहता ही नहीं है क्योंकि उसे वही आनंद आता है, हैं? वो पुण्य पाप के उदय में हाहाकार उसी में मचाता रहता है, उसी में पागल की तरह फिरता रहता है, हैं? मृग मरीचिका की तरह वो पर वस्तुओं में सुख ढूंढता रहता है। है कहाँ पर वस्तुओं में सुख? सुख तो निज अंतर में है, निज स्वरूप में मग्न होकर परम शांत दशा को प्राप्त हुए। जो परम शांत माने इतनी शांत मुद्रा के भयाक्रांत माने क्रोधी स्वभाव के प्राणी भी उनके शांत मुद्रा को देखकर अपना स्वयं का क्रोध भूल जाते हो। है?
जैसे तीर्थंकर की माता का जो रोल करे, तीर्थंकर के माता पिता बनते हैं, उनके अंतर में वो वैसी भावना आना चाहिए, ऐसी उमड़ना चाहिए भावना। हाँ? वो अभिनय करने वाला वो अभिनय मात्र नहीं है, वो वो जगत ने आपको माता पिता बनाया है, जगत ने आपके अंदर ऐसी क्वालिटी देखी है, तो अंतर में भी वो माता पिता बनने जैसी शोभा। और भगवान के माता पिता नियम से मोक्ष जाने वाले होते हैं। पिता उसी मोक्ष से जाए, माता एक दो तीन भव से जाए, अधिकतम भव सातवें भव तक मोक्ष जा सकते हैं। ये ब्रह्मचारी राय मल्ल जी ने चर्चा संग्रह में लिखा है, भगवान के माता पिता सातवें भव, लास्ट सातवें भव तक मोक्ष जा सकते हैं। पिता तो उसी भव से जाए तो जाए, अगले भव से जाए, लेकिन अंत सातवां भव उसका अंत होगा। सातवें भव तक तो संसार से जाने ही वाले हैं, इससे ज्यादा भव नहीं है उनके। और सोचो कित-, कितने, अ, अंतर में कैसे माता पिता का परिणाम कैसा होता होगा। है? आत्मानुभव का ऐसा आनंद है कि आत्मानुभव के, आत्मानुभवी के साथ रहने वाला जीव भी आत्मानुभवी हुए बिना नहीं रहता। ऐसा जगत में कहा जाता, काजल की कोठरी में जाए है तो काला हुए बिना नहीं रहता, रत्नत्रय की कोठरी में जाए तो सुख हुए बिना नहीं रहता। <laughs> सुख होता ही होता है। जो रत्नत्रय की आराधना करते हुए तो सुखी हैं ही, और जो उनकी आराधना करता रत्नत्रय के आराधकों की, वे भी सुखी होते हैं। अभी पिछले छंद में पढ़ा था, वे हमें सुखी करें, वे हमें भवसागर से तारें, तारने में समर्थ हैं। अरे जो उनके मार्ग को अपनाएगा वो बहुत पार नहीं होगा तो कौन होगा? मिथ्या दर्शन ज्ञान चारित्र में रहने वाला आकंठ डूबा हुआ वो पार होगा, रत्नत्रय की आराधना करने वाला संसार से भवसागर से पार होगा। है? ऐसी अद्भुत बात है भैया। वन के तो क्या गजब की महिमा, देखो वन के जीव भी जो वो, वो भी उनको सारे जगत के जीव उनको प्रिय हो जाते हैं। वनचारी जीव, भयंकर जीव, उनको देखें तो कषाय शांत हो जाए। दृष्टांत आता है ना, दो पशु लड़ रहे हैं, एक मुनिराज को मारकर खाने का परिणाम रखता है और एक मुनिराज को बचाने का परिणाम रखता है, लड़ दोनों रहे हैं। दृश्य है लड़ने का, लेकिन दोनों के लड़ने के अभिप्राय में कितनी अलग अंतर है, कितना जबरदस्त अंतर है, हैं? समझ ऐसे अद्भुत जीवन मुनिराजों का होता है। देखो लिखा है वेद विज्ञान की महिमा, कैसी वेद विज्ञान की महिमा है, यह अगला विषय आएगा, उसकी चर्चा अपन आगे करेंगे, है ना। हाँ।